नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे and I am your mentor shivansh bhasin। आप जैसा आप लोगों को पता ही था कि हम लोगों ने जब फ्राइडे के लिए वीडियो बनाई थी, मतलब हम लोगों ने थर्सडे को वीडियो बनाई थी फ्राइडे के स्टॉक्स के लिए, और तो मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने बैंक निफ्टी में शॉर्ट करके रखा हुआ है और मुझे 300 से 400 पॉइंट तक की फॉल एक्सपेक्टेड है जो कि डेफिनेटली आने वाली है। एंड मैंने आपको बोला था कि हम लोगों ने बहुत फ्यूचर्स को शॉर्ट कर रखा है, ऑप्शन की स्ट्रैटेजीज बना रखी है सेलिंग साइड में, एंड मैंने आपको गारंटी दी थी कि एक शॉर्ट आने वाला है। बट हम लोगों ने जब देखा था मार्केट पे तो यूएस की market positive, Dow Jones positive था, हैंग सेंग पॉजिटिव था, ज़्यादातर सारे इंडेक्स पॉजिटिव थे एशियन मार्केट्स के। बट हमारी मार्केट आप देख सकते हैं क्या हुआ, एक गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने को मिली एंड एक शार्प फॉल हमें देखने को मिला एंड यहाँ पे हम लोगों ने प्रॉफिट्स अर्न करे हैं। आप देख सकते हैं दोबारा ऊपर गया और बट एंड में एग्जैक्ट जो क्लोजिंग इसने दिया वो एग्जैक्ट इधर ही दिया, आप यहाँ देख सकते हैं। सो, जो तरीके से हम लोगों ने सोच रहे हैं एग्जैक्ट उसी तरीके से मार्केट परफॉर्म कर रही है। हम आपको पास्ट फ्यू डेज से बता रहे हैं कि हम लोग क्या बाइंग कर रहे हैं, क्या हम लोगों ने बाय कर रखा है, क्या शॉर्ट कर रखा है, एंड एग्जैक्ट आप अगले दिन मार्केट में उसे जाके चेक करिएगा, एग्जैक्ट उसी तरीके से सारी के सारी चीज़ें परफॉर्म हो रही है। अभी हम लोग करंटली कुछ होल्ड करके नहीं जा रहे हैं और मंडे को भी मैं शायद ही होल्ड करवाऊंगा क्योंकि मंडे को भी अभी डिसीजन मेकिंग कैंडल बनना बाकी है। अभी तक डिसीजन मेकिंग कैंडल बनी नहीं है ऑन अ डाउन साइड और on a high side, because US market की बात करें तो वो लाइफ टाइम हाई पे चल रही है। एंड वहाँ उसके बेसिस पर अगर मैं आपको बताऊं, I don't know क्यों चल रही है। एक तो मनी प्रिंटिंग हो रही है, शायद उसकी वजह से हाई में चल रही है, बट डॉलर इंडेक्स की मैं बात करूँ तो वो ऊपर है, ठीक है, उसकी वजह से मार्केट में कंसर्न है। हमारी इंडियन रुपी अप्रिशिएट कर रही है, वो एक कंसर्न है। तो ये सारी चीज़ें जो हो रही है ना, हम लोगों को लग रहा है कि मार्केट एक फेक अपसाइड की तरफ जा रही है और हमारी मार्केट शायद उसको शॉर्ट टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकती है, यूएस मार्केट को शॉर्ट टर्म के लिए उसके साथ साथ चल सकती है, बट इवेंचुअली एक फॉल ज़रूर आ सकता है। सो, अभी क्या है, एग्जैक्ट अपने बेस पे है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा जब बैंक निफ्टी के हम चार्ट्स को स्टडी करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बैंक निफ्टी के चार्ट्स को ही स्टडी कर लेते हैं। Okay, so let me open daily time frame for that. And देखिए डेली टाइम फ्रेम जब मैं ओपन कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको क्लियर बेसिस पे दिख रहा है एक शार्प फॉल, एक अपसाइड, उसके बाद एक दोबारा नीचे एंड एग्जैक्ट इसी लेवल पे हॉल्ट कर रहा है। ये लेवल अभी तक ब्रेक डाउन नहीं हुआ है, ठीक है। सो अगर बाय चांस कल इसके नीचे गैप डाउन ओपनिंग होती है, कल अगर बाय चांस एक गैप डाउन ओपनिंग होती है तो शायद एक हैवी फॉल आ सकता है और भी नीचे के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। एंड अगर मैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट रेशियो के पर्पज से चेक करता हूँ, let me show you with Fibonacci retracement, तो हम कहाँ तक का फॉल एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। और let me tell you about that also. See, ये एक था छोटा सा बेस जो कि ये बेस फॉर्म कर रहा था। इस बेस का ब्रेकडाउन आएगा then our next target should be around this, जो कि 31,400 के आसपास है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट थाउजेंड रुपीस का एक फॉल हम लोग एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं बैंक निफ्टी के अंदर, जो कि 78.6% का फिबोनाची रिट्रेसमेंट रेशियो है। और अगर वहां से बाउंस करता है तो एक हार्मोनिक पैटर्न भी डेवलप हो सकता है। आप देखें ना, सारी चीज़ें रिलेटेड होती है, सारी चीज़ें एक साथ जुड़ी हुई होती है और हम लोगों को बस फाइंड करना होता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ ना 15 मिनट्स टाइम फ्रेम कि हमें करना किस तरीके से, क्या डिसीजन होना चाहिए, ठीक है। अगर बाय चांस ये वाला लेवल ब्रेक होता है, यानी कि 31,400 का लेवल ब्रेक होता है एंड 15 मिनट की कैंडल भी क्लोज होती है, yes we can go for a short. But अगर 15 मिनट की कैंडल बहुत ज़्यादा नीचे गैप डाउन में क्लोज हो रही होगी तो हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है। हमें पूरा चेक करना पड़ेगा उस टाइम के लिए। सो हम क्या कर सकते हैं, अगर इसके नीचे क्लोज हो रही है तो हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं। अगर ये इस लेवल के ऊपर जा रहा होता है, let me make a level for you, okay, अगर ये इस लेवल के ऊपर जाएगा यानी कि 32,600 के ऊपर और उसके ऊपर एक कैंडल क्लोज होती है, yes we can go for a buy for a target of around 200 और 250 पॉइंट्स तक के टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि मुझे डेफिनेटली लगता है कि आ सकता है। बट हम लोग कल मार्केट को सिर्फ ऑब्जर्व करेंगे क्योंकि कल एक डिसीजन मेकिंग कैंडल हो सकती है। बहुत बार ये एग्जैक्ट इसी लेवल पे हॉल्ट कर चुका है, अगर कल भी हॉल्ट करता है तो हमारे लिए परसों डिसीजन मेकिंग कैंडल हो सकती है। बट डिसीजन मेकिंग कैंडल का मतलब क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक sharp move on a upside और ऑन अ डाउन साइड वो हमें इंडिकेट करेगी कि मार्केट का डायरेक्शन एक हफ्ते तक कहाँ रह सकता है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं निफ्टी की, and same goes with Nifty as well. देखिए निफ्टी और सब में सब सेम चीज़ें जा रही हैं। एंड यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ, देखिए अगर ये वाला जोन ब्रेक होता है, ये आप देख रहे हैं ऊपर ये एक मैंने बॉक्स बना रखा है, यहाँ लिखा हुआ है no trading zone, exact no trading zone है, मतलब इस जोन के अंदर हमें कोई ट्रेड नहीं करना है। अगर ये जोन के नीचे ब्रेक करती है यानी कि 14,760 के नीचे कैंडल क्लोज होती है on a 15 minutes time frame, yes we can go for a short. और बट अगर ये 14,950, 960 के ऊपर एक कैंडल क्लोज करती है, yes we can go for a buy as well, ठीक है। सो निफ्टी बैंक निफ्टी में ज़्यादा नहीं बताऊंगा क्योंकि कल शायद trading अपॉर्चुनिटीज ना मिले इन दोनों के अंदर, बट हम बात करते हैं स्टॉक से related. So let's move to Reliance first of all and let me open a daily time frame for you. Okay, so जब भी मैंने डेली टाइम फ्रेम ओपन कर रहा हूं, आप देखिए आपको एक सिस्टमैटिक चीज दिख रही होगी, स्टॉक कर क्या रहा है एक्चुअल में। ये स्टॉक नीचे आया, ऊपर गया, स्टॉक नीचे आया, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। आप देख रहे हैं अपने प्रीवियस हाई को वो ब्रेक करने में कामयाब नहीं हो पा रहा है एंड अपने लोस को रेगुलरली ब्रेक कर रहा है। अब आप देखिएगा स्टॉक ने परफॉर्म किस तरीके से करा, let me show you here. देखिए स्टॉक करके आ रहा है, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है जिससे स्टॉक ने ब्रेक करा है on a early time frame. Let me show you.
See on hourly time frame इस लेवल को इसने ब्रेक कर दिया है, बट अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं from this particular level as well, so आप देख सकते हैं कि इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करा, एक रीटेस्ट करा और दोबारा नीचे जा रहा है। सो अगर कल ये इस लेवल को ब्रेक करके नीचे चले जाता है तो हम लोगों के लिए एक बढ़िया सेलिंग अपॉर्चुनिटी इनिशिएट हो सकती है। ये same goes with bank Nifty, जैसा बैंक निफ्टी का सेटअप दिखा रहा है एग्जैक्ट वैसा ही सेटअप दिखा रहा है। सो करंट प्राइस जो इसका भी चल रहा है वो चल रहा है अराउंड 1982, 1980, 1979 के नीचे we, we can go for a short and I think पंद्रह रुपए तक हम लोग इजीली अचीव कर सकते हैं रिलायंस के अंदर। Okay, so let's move to our next stock that is K K S C L. K C L के अंदर, uh, लेट मी शो यू, देखिए एक type of a symmetrical triangular pattern बन रहा है, मतलब ये एक डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न बन रहा है और इसका एक ब्रेकआउट दिया है। डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न का ब्रेकआउट देने के बाद आप देख सकते हैं जो इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस शो कर रहा है एट एग्जैक्ट इसी प्राइस पे शो कर रहा है जिस प्राइस पे हम लोगों ने क्लोजिंग देखने को मिली है, ठीक है। सो अगर कल के दिन ये वाला लेवल क्रॉस होता है, यानी कि फाइव सिक्सटी के आसपास अगर ये स्टॉक हमें मिलता है, yes we can go for a buy and I think हमें अच्छे टारगेट्स इसमें भी देखने को मिल सकते हैं, बिकॉज ये एक type of a pennant pattern भी बना रहा है और एक type of a descending triangle भी बना रहा है और that both is a positive sign for this particular stock. मतलब बेसिकली दोनों का ब्रेकआउट ऑलरेडी दे चुका है। So let's move to our next stock that is Birla Soft. Okay, Birla Soft की तरफ चलते हैं एंड ये स्टॉक रिकमेंड करने का रीजन मैं आपको बताता हूं। देखिएगा ये वाली कैंडल जो एक स्ट्रॉन्ग कैंडल देख रहे हैं, इसे अभी के लिए आप भूल जाइएगा, ठीक है, इसे आप अभी के लिए भूल जाइएगा, मैं क्योंकि मैं यहाँ पर टॉप पे एक trend line already support line draw कर लेता हूँ, ठीक है। अब आप एक चीज ऑब्जर्व करिएगा, स्टॉक ने क्या करा है, एक शार्प अपमूव दी, उसके बाद नीचे आया, दोबारा अपमूव दी। आप देखिएगा closing, you have to see the closing of a stock. ये मैंने एक ट्रेंड लाइन बना रखी है, ये मैंने एक ट्रेंड लाइन बना रखी है, क्या इस ट्रेंड लाइन के ऊपर अभी तक क्लोजिंग देखने को मिली थी? आप चेक करिएगा, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर मल्टीपल बार गया था, मल्टीपल बार इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जाने की कोशिश करी बट क्लोजिंग नहीं मिली, क्लोजिंग यहां नहीं मिली, इधर नहीं मिली, इधर नहीं मिली, बट आज के trading सेशन यानी फ्राइडे के trading सेशन के अंदर हम लोगों को इसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिली है। यस, मल्टीपल रेड कैंडल्स हम लोग ऊपर देख रहे हैं बट जो क्लोजिंग है वो क्लोजिंग आज हमें देखने को मिली है and I think that's a good sign. और ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 280 के लेवल्स तक भी जा सकता है एंड आई थिंक ये अच्छा स्टॉक बन सकता है। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को और वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करिएगा और ये डेफिनेटली अच्छे स्टॉक्स प्रोवाइड करा सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज मैं और बताना चाहूंगा गाइस, आप लोग हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं क्योंकि वहां पर हम लोग एक कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, जो कि कोर्स नहीं है बट वहां पर आप लोगों को पोस्ट, जो आप Instagram पे पोस्ट देखते हैं उस पोस्ट के थ्रू आप लोगों को, अ, लाइन वाइज मतलब बेसिक टू एडवांस सारे कोर्सेज के पोस्ट प्रोवाइड करवाए जाएंगे, A to Z, fundamental, technical analysis, साइकोलॉजी के बेसिस पे पढ़ाया जाएगा, ऑप्शंस के बेसिस पे पढ़ाया जाएगा। सारी की सारी पोस्ट हम लोग वहां पर बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। So please you can follow us on Instagram as well, वहां पर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एंड प्लस वहां पर मैं एक्स्ट्रा टू स्टॉक्स भी प्रोवाइड कराता हूं रील्स पे, जो भी आप लोगों को और बेनिफिट दे सकती है। मतलब आपके पास टोटल पांच स्टॉक्स ही है, plus two stocks on Instagram पे जो मैं प्रोवाइड कराता हूँ, तो टोटल सेवन स्टॉक्स आपके पास वॉच लिस्ट के अंदर होंगे कल के trading सेशन के लिए। सो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है तो उस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Let's move to our next stock, that is Capli Point. इसके बारे में तो हम ऑलरेडी बात पहले भी कर चुके हैं and it gave a breakout, हम लोगों ने बात करा था और हम लोगों ने बाय भी कर रखा है, तो इस पर ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं स्टॉक एक ऊपर की तरफ डायरेक्शन में था, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा and eventually it gave a breakout from its range, ठीक है। सो अब ये पर्टिकुलर स्टॉक अभी ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, but we have to go for a buy above four seventy five. Above four seventy five के ऊपर ही बाय कर सकते हैं और ऑलमोस्ट टेन रुपीस या एट रुपीस का टारगेट हम लोग रख के चल सकते हैं। सो अगर ये कल फोर सेवेंटी फाइव के ऊपर निकलता है तो ऑलमोस्ट एट टू टेन रुपीस का टारगेट हमें इजीली अचीव होते हुए देखने को मिल सकता है। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को हम लोग डेफिनेटली वॉच लिस्ट में रखेंगे। आप देख सकते हैं clear flag and pole pattern का ब्रेकआउट इस पर्टिकुलर स्टॉक ने दिया है एंड इसके टारगेट्स बहुत ज़्यादा ऑलमोस्ट सिक्स सिक्सटी तक के टारगेट्स हैं। So I am still holding this particular stock और मैंने अपने Telegram Channel firstinvestment पे भी प्रोवाइड कराया था। सारे आपको links, important links, educational links नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सबका जाके डेफिनेटली यूज करिएगा। Okay, so our last stock is Granules. इसने भी एक ब्रेकआउट दिया है। देखिए हम ज़्यादातर ब्रेकआउट स्टॉक्स पे ही ट्रेड करते हैं एंड आप लोगों को क्लियर बेसिस पे दिख रहा होगा स्टॉक ने क्या करा है। Let me show you. एक अपसाइड, एक डाउनफॉल, यहाँ एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिया, that resistance become support. First time support दिया, दूसरी बात यहाँ पर आके एक डबल बॉटम क्रिएट करा है, that's a good sign for us. आप देख सकते हैं कंटिन्यूसली एक डाउनफॉल कर रहा था एंड डाउनफॉल करने के बाद it created a double bottom type of scenario and it started to move back up. So particularly it's a good stock and आप यहाँ पर देख सकते हैं एक चैनल के अंदर भी ये ट्रेड कर रहा है। एक चैनल के अंदर ट्रेड करने के बाद it clearly gave a breakout from this particular channel which is a good sign for us, ठीक है। सो यहाँ पर हम लोग डेफिनेटली एक बाइंग करके चल सकते हैं। सो आई होप आप लोगों को यहाँ पर कुछ सीखने को मिला होगा एंड इस वीडियो में एजुकेशनल डेफिनेटली था। एक इंपॉर्टेंट चीज़, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं आप लोगों के सामने और करने वाला हूँ। अब हर हफ्ते एक या दो वीडियोस मैं एजुकेशनल बेसिस पे लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए। एंड don't worry guys, अब मैं डेफिनेटली लेकर आऊँगा क्योंकि मैंने दो वीडियोस एजुकेशनल से रिलेटेड अब डाउनलोड कर लिए हैं, मतलब सॉरी रिकॉर्ड कर लिए हैं। एडिटिंग का पार्ट रह गया है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मैं ट्यूसडे या वेडनेसडे तक आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा। पहली वीडियो मैं आप लोगों को बता देता हूं मैं कौन सी लेकर आने वाला हूं, that is the support and resistance. और डेफिनेटली ये वीडियो आप लोगों ने कहीं नहीं पढ़ी होगी, ये वाले टॉपिक्स आपने कहीं नहीं सुने होंगे जिस टॉपिक्स के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं। सो, चलिए बंद करते हैं इस वीडियो को, एंड करते हैं। I hope आप लोगों ने कुछ सीखा होगा। Please don't forget to like this particular video. Let's aim for a thousand likes and अगर ये आते हैं तो मैं और एजुकेशनल कंटेंट्स आपके सामने प्रेजेंट करता रहूंगा। सो, मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।